दोस्तों, मैं Dr. Preeti Bhardwaj, मैं आप सभी का मेरे फिजियो चैनल पर स्वागत करती हूं। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो अक्सर लोगों के माइंड में आता है और उन्हें समझ नहीं आता है कि ये किस तरीके से प्रोसेस हो रही है। यानी कि आज हम बात करेंगे कि जब हमारी बोन्स ब्रेक हो जाती है, जब कोई फ्रैक्चर हो जाता है तो वो किस तरीके से हील होता है, किस तरीके से वो प्रोसेस होती है हमारी बॉडी में कि वो हमारा टूटा हुआ जो भी बोन्स का पार्ट होता है वो किस तरीके से जुड़ जाता है और फिर से हम वापस अपनी वो सारी एक्टिविटी करना स्टार्ट कर देते हैं जो हमारी उस फ्रैक्चर की वजह से रुकी हुई होती है। तो आज इस वीडियो में हम पूरा इसके बारे में बात करेंगे, अच्छे से समझेंगे कि किस तरीके से हमारी हड्डियां जुड़ती हैं, क्या फैक्टर है जिसके ऊपर डिपेंड करता है, किस तरीके के फ्रैक्चर को हम डिवाइड करते हैं, उसके ऊपर हम पूरा डिस्कस करेंगे। तो हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि बोन्स क्या होती हैं। बोन्स हमारी बॉडी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होती है, यानी कि अगर बोन्स हमारी अच्छी हैं, वो स्ट्रॉन्ग है, तो हम किसी भी चोट को, जैसे अगर हम गिरते हैं तो उसको हम इजी बेयर कर पाते हैं। लेकिन अगर हमारी हड्डियों में कैल्शियम कम है, वो बहुत ज्यादा कमजोर है, तो हल्का सा गिरने से भी आपको फ्रैक्चर आ सकता है। और आप सोचते हैं कि हमें तो हल्की सी चोट लगी थी, हम स्टेयर से थोड़ा सा ही तो फिसले थे, तो हमें हील का फ्रैक्चर, ये हमारी हिप का फ्रैक्चर, एल्बो फ्रैक्चर इतनी जल्दी क्यों आ जाते हैं? तो यही रीजन होता है कि अगर आपकी हड्डियां स्ट्रांग नहीं होंगी तो फिर फ्रैक्चर आपको बहुत जल्दी आ जाएगा। आजकल क्या है, हमारा लाइफस्टाइल इस तरीके का है और डाइट भी हम इस तरीके से नहीं ले पाते हैं, बहुत ज्यादा बिजी रहते हैं, हमारी बॉडी को जो कैल्शियम की जरूरत होती है वो हम नहीं लेते हैं। अक्सर बच्चों में भी यह देखा जाता है कि वो बिल्कुल मिल्क नहीं लेते हैं, उसको पसंद नहीं करते हैं, तो जिसकी वजह से क्या होता है, उनकी बॉडी में धीरे धीरे कैल्शियम की कमी होनी स्टार्ट हो जाती है और आप देखेंगे कि उनकी हड्डियां इतनी लचीली हो जाती हैं कि उनका हाथ इजीली ट्विस्ट हो जाता है, तो इससे फ्रैक्चर के चांसेस ज्यादा रहते हैं। बोन्स क्या होती है? बोन्स हमारी पूरी बॉडी को सपोर्ट करती है, हम किसी भी मूवमेंट को कर पाते हैं। जैसे कि अगर मुझे अपना हाथ सीधा करना है तो हमारी बोन्स ही है जिसके ऊपर मसल्स हैं, लिगामेंट्स हैं, ये सारी चीजें हैं, उनको ये सपोर्ट करके पूरा हम किसी भी मूवमेंट को इजीली कर पाते हैं। आगे चलना, पीछे चलना, बैकवर्ड फॉरवर्ड, ये सारी मूवमेंट हमारी बोन्स की वजह से ही पॉसिबल हो पाती है। अगर बोन्स यानी कि अगर हमारी बॉडी का बेस ही स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो फिर हमारी बॉडी अच्छे से वर्क नहीं कर पाएगी। हमारी जो बोन्स होती हैं यानी कि जो हड्डियां होती हैं वो कैल्शियम और फास्फोरस से बनी हुई होती हैं। अगर कैल्शियम कम होगा तो धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपकी बोन्स के नुकीलेपन स्टार्ट हो जाते हैं, वो कमजोर हो जाती हैं, घिसना शुरू हो जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट लक्षण होता है कि अगर आपके बॉडी में कैल्शियम कम होगा तो आप देखोगे कि आपके जो टूथ होते हैं वो भी धीरे धीरे उनके किनारे होते हैं वो ब्रेक होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिससे आप समझ जाते हैं कि आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी हो रही है। अगर आप और भी डिटेल में समझना चाहते हैं कि अगर आपकी बॉडी में कैल्शियम कम है तो किस तरह के सिम्टम आपको देखने को मिलेंगे, तो आप हमारे चैनल पर विजिट करें हैं। हम ऑलरेडी इसके लिए एक वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें आपको बताया गया है कि अगर आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी होती है तो किस तरह के लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। तो आप वीडियो को पूरा देखें और समझें, और अगर आपकी बॉडी में इस तरह के सिम्टम देखने को मिलते हैं तो तुरंत ही अपने पास के किसी फिजिशियन के पास जाकर उनसे प्रेस्क्रिप्शन लिखवाएं, यानी कि वो मेडिसिन या टैबलेट देना आपको स्टार्ट करेंगे जिसके आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी पूरी हो जाएगी। इसके साथ साथ अपनी डाइट का भी अच्छे से ध्यान रखें कि डाइट में जो कैल्शियम रिच फूड होते हैं उन्हें लेना आप स्टार्ट करें। तो ये तो हमने बात करी है बोन्स के बारे में। अब बात करते हैं कि फ्रैक्चर के बारे में। फ्रैक्चर होता है हड्डी में कुछ भी टूट फूट हो जाना, यानी कहीं से उसके किसी भी पार्ट का टूट जाना, फ्रंट में, मिड में से, बैक में से, तो उसे हम फ्रैक्चर बोलते हैं। फ्रैक्चर को हम दो कैटेगरी में रखते हैं, यानी कि एक होता है हमारा ट्रॉमेटिक फ्रैक्चर और एक होता है पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर। ट्रॉमेटिक फ्रैक्चर समझते हैं क्या होता है, जैसे कि हम फिसल जाते हैं या फिर गिर जाते हैं, कोई चोट लग जाती है। तो बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे होते हैं जो बहुत कॉमन होते हैं, अक्सर लोगों के साथ होते हैं, जिनकी वजह से उनको फ्रैक्चर होता है। जैसे स्टेयर्स क्लाइंबिंग करते हुए अचानक से पैर फिसल गया, या फिर आप बाथरूम में फिसल गए तो आपको हिप का फ्रैक्चर हो गया, या फिर आप किसी चीज से लटके अचानक से आप नीचे गिरे तो आपको एल्बो का, रिस्ट का फ्रैक्चर हो जाता है। तो इस तरह के फ्रैक्चर बहुत ज्यादा कॉमन होते हैं जिन्हें हम ट्रॉमेटिक फ्रैक्चर वाली कैटेगरी में रखते हैं। अब आते हैं पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर। इसमें क्या होता है, किसी भी बीमारी की वजह से अगर आपको फ्रैक्चर हो जाता है तो उसे हम बोलते हैं फिर पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर। तो ये तो हो गई आपकी फ्रैक्चर की बातें। अब समझते हैं कि फ्रैक्चर जो हमारा, यानी कि कोई हड्डी में टूट फूट हुई है, वो किस तरीके से जुड़ती है, उसमें ऐसा क्या होता है कि धीरे धीरे वो प्रॉपर फंक्शनिंग करना स्टार्ट कर देती है। तो आपकी हड्डी अगर टूटती है तो क्या होता है, अगर थोड़ा बहुत ही कहीं फ्रैक्चर हुआ है, हेयर लाइन फ्रैक्चर हुआ है, तो डॉक्टर आपको प्लास्टर लगा देते हैं। फिर आपको बोलते हैं कि एक महीने तक आपको वो ऐसी रेस्ट में रखना है, यानी कि आपको उस हाथ में, पैर में, जहां भी आपका फ्रैक्चर हुआ है, आपको कोई मूवमेंट नहीं करनी है। ऐसा क्यों बोला जाता है? ऐसा इसलिए बोला जाता है क्योंकि वो टाइम होता है आपकी बोन्स को हील होने का। अगर आप मूवमेंट करेंगे, बार बार उसको हिलाएंगे उस पार्ट को, तो क्या होगा, जो प्रॉपर अलाइनमेंट होता है वो बोन का नहीं हो पाएगा। फिर आप देखेंगे कि जब वो प्रॉपर तरीके से नहीं जुड़ा, यानी गलत तरीके से जुड़ जाएगा, जब आपको प्लास्टर रिमूव करेंगे तो वो एक तरीके से आपको दिखाई देगा कि ये गलत तरीके से जुड़ा, यानी उसका प्रॉपर अलाइनमेंट नहीं हो पाया। आपको अपने दोनों हाथों में देखने पर वो डिफरेंस पता चल जाएगा।
तो इसलिए आपको बोला जाता है कि आपको रेस्ट में रखना है। और अगर आपका बहुत ज्यादा फ्रैक्चर हुआ है, यानी कि आपकी हड्डी बहुत ज्यादा जगह से टूट गई है, तो फिर क्या होता है, फिर उसका ऑपरेट करते हैं, आपके स्क्रूज, नेल्स, प्लेट इस तरीके से डालकर उसको ठीक किया जाता है। तो अब आपका प्लास्टर हट गया है तो उसके बाद फिजियोथेरेपी का मेन रोल है इसमें, यानी कि अगर आप प्लास्टर रिमूव होने के बाद आप फिजियोथेरेपी नहीं करते हैं, फिजियोथेरेपी के सेशन भी नहीं लेते हैं, तो उससे क्या होगा, जो प्रॉपर एक रेंज ऑफ मोशन है वो आपको नहीं मिल पाएगी। आपके हैंड की अगर इस तरीके से पूरा मुड़ता है और वो फ्रैक्चर होने की वजह से इतना अटक गया है क्योंकि स्टिफनेस आ जाती है, मसल्स एक ही पोजीशनिंग में कंटिन्यू एक महीने तक रहने के बाद क्या होता है, बहुत ज्यादा वो हाथ आपका स्टिफ हो जाता है, प्रॉपर सप्लाई भी नहीं हो पाती है। तो फिर आपको डॉक्टर ये भी बोलते हैं कि धीरे धीरे आप फिंगर की मूवमेंट करते रहें प्लास्टर में। तो अगर आपकी ये रेंज ऑफ मोशन है तो इधर अटक गई और आप फिजियोथेरेपी नहीं कर रहे हैं तो वो इतनी ही रहेगी और भी ज्यादा फिर आपको आगे दिक्कत देना शुरू कर देगी। तो हमेशा आपके डॉक्टर आपको यही सजेशन देंगे कि जैसे ही आपका प्लास्टर रिमूव होता है आपको एक्सरसाइज और फिजियोथेरेपी के सेशन जरूर लेने हैं। अगर आपको भी इस तरह की कोई परेशानी है तो नियर बाय आपका जो भी फिजियोथेरेपिस्ट है आप सेशन लेना स्टार्ट करें। उससे क्या होगा, एक तो आपकी जो स्टिफनेस है वो सॉफ्ट हो जाएगी और दूसरा आपकी रेंज ऑफ मोशन बढ़ जाएगी। धीरे धीरे फिर एक्सरसाइज करके आप उसे प्रॉपर फंक्शनिंग में ला सकते हैं और प्रॉपर तरीके से उसे ठीक कर सकते हैं। तो यह तो हो गई फ्रैक्चर के बाद वाली बातें। तो फ्रैक्चर किस पे डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी हील होगा। सबसे फर्स्ट इसका फैक्टर होता है कि आपका फ्रैक्चर किस तरीके का हुआ है, कि वो एक जगह से टूटा है या फिर दो जगह से टूटा है। अगर आपका सिंपल फ्रैक्चर है तो वो जल्दी हील हो जाएगा, लेकिन अगर आपका फ्रैक्चर कंपाउंड है, बहुत सारी जगह से टूटा हुआ है, तो फिर वो बहुत ज्यादा टाइम लेगा, क्योंकि एक एक पार्ट हील होने में फिर आपका टाइम लेगा और उसके बाद फिर आपको एक्सरसाइज करके उसको प्रॉपर फंक्शनिंग में लाना है। तो ये हो गई फ्रैक्चर की बातें। इसके बाद फ्रैक्चर डिपेंड करता है आपकी एज कितनी है, क्योंकि अगर आपकी एज कम है यानी कि आप छोटी एज के हैं तो आपकी हीलिंग प्रोसेस थोड़ी फास्ट होगी, लेकिन अगर आपकी एज ज्यादा है लाइक 60 के बाद की, तो फिर वो बहुत ज्यादा टाइम लेगा हील होने में, क्योंकि हमारी बॉडी के ऊपर भी डिपेंड करता है कि हमारी बॉडी कितनी जल्दी हील कर पाती है। बच्चों में देखा जाता है कि वो बहुत जल्दी हील कर लेते हैं इस तरह की परेशानी को, लेकिन बुजुर्गों में देखा जाए तो उनको इस तरीके की प्रॉब्लम, इस तरीके के फ्रैक्चर को हील कराने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है। अब हम बात करते हैं कि वो प्रोसेस होती क्या है, किस तरीके से हमारी हड्डी जुड़ती है। फॉर एग्जाम्पल, आपकी रिस्ट में इधर फ्रैक्चर हुआ है, आपका प्लास्टर लग गया है, उसके बाद क्या होता है, जो इस एरिया में फ्रैक्चर हुआ है वहां एक सॉफ्ट कैलस बनना स्टार्ट होगा। वो सॉफ्ट कैलस आपका 1 से 2 महीने में बन जाता है। फिर उसके बाद वो सॉफ्ट कैलस क्या होगा, वो धीरे धीरे हार्ड होना स्टार्ट होगा, क्योंकि आप देखते हैं कि आपकी बोन्स बहुत हार्ड हैं और वो प्रॉपर तरीके से काम करती हैं, आपको पूरा सपोर्ट करती हैं। तो जब वो हार्ड कैलस बन जाता है तो उसके बाद की फिर नेक्स्ट प्रोसेस होती है, यानी कि अब क्या होगा, जो आपकी बोन्स है उनमें रीमॉडलिंग होनी स्टार्ट होगी, जैसी शेप है वो अपनी शेप लेना स्टार्ट करेंगे।
तो इस पूरी प्रोसेस को होने में आपका 6 मंथ का टाइम कम से कम लग ही जाता है और बाकी डिपेंड करता है कि आपका फ्रैक्चर किस एरिया का है। तो यह पूरी प्रोसेस होती है किस तरीके से आपका कैलस बनता है, फिर सॉफ्ट से हार्ड बनता है, उसके बाद फिर रिमॉडलिंग होके आपकी बोन्स का प्रॉपर पार्ट बनता है और उसके बाद फिर आप वापस अपना काम करना शुरू कर देते हैं। तो आज इस वीडियो में हमने फ्रैक्चर के बारे में पूरी बात करी है। I hope अब आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से होता है फ्रैक्चर और किसके ऊपर यह डिपेंड करता है इसकी हीलिंग प्रोसेस। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो और यूजफुल लगा हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक करें एंड शेयर करें। And thank you for watching this video.